नमस्कार साथियों, स्वागत है आपको अपनी यूट्यूब चैनल सक्सेस KII में। साथियों, आज भर दिन आपके दिमाग में एक ही बात चल रहा होगा कि पुरानी पेंशन योजना। साथियों, बजट सत्र में गूंजा है पुरानी पेंशन योजना से जुड़े मुद्दे। आपको पता ही है कि जो माननीय सदस्य संजय कुमार जी हैं, उन्होंने बजट सत्र के दौरान शून्यकाल में पुरानी पेंशन योजना के से जुड़े मुद्दों को उठाया है। उन्होंने बिहार राज्य के सभी कर्मचारियों से लेकर के सभी प्रकार के नियोजित शिक्षक, जो माध्यमिक हो चाहे उच्चतर माध्यमिक हो चाहे प्रारंभिक हो, सभी के लिए पुरानी पेंशन योजनाओं की मांग की है। ये बहुत ही अच्छी बात है, उनको बहुत बहुत धन्यवाद हम देते हैं। साथ ही साथ आपको ये बातें बताना हम चाहेंगे कि आपने उनका वीडियो देखा होगा, उनसे जुड़े हुए बातें पढ़ी होगी, लेकिन आपने माननीय शिक्षा मंत्री का बयान नहीं सुना होगा। तो साथियों, इस वीडियो में हम उनसे जुड़े हुए सभी तथ्यों पर बातचीत करेंगे जो पुरानी पेंशन योजना से क्या बिहार सरकार के नियोजित शिक्षक लाभान्वित हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। चलिए दूसरी बात हम कर लेते हैं आगे कि पचास हजार पिछले पंद्रह वर्ष तक सरकारी सेवक के रूप में इन्होंने कार्य किया, पचास हजार से अधिक वेतन था, लेकिन जब लग, ये, ये पंद्रह वर्ष तक लगातार सेवा करने के बाद जब रिटायर हुए तो आपको इनको जो है सो सात सौ बिरासी रुपया पेंशन के रूप में मिलना प्रारंभ हुआ। कितनी देखिए कितनी बड़ी विडंबनाएं हैं। अब ये पूरी तरीके से पूरी वीडियो आप देखिए, आपको पूरी तरीके से इसके बारे में जानकारी प्राप्त हो जाएगा। साथियों, पुरानी पेंशन योजना क्यों जरूरी है, इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इससे जुड़े हुए सारे मुद्दों पर आज के इस वीडियो में बातचीत करेंगे। साथियों, शिक्षा जगत की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा लीजिए, जिससे नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे जब भी हम वीडियो को अपलोड करें। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। साथियों, आपको पता ही है कि पुरानी पेंशन योजना लागू करने के लिए लंबे समय से संघर्ष चल रहा है। 2004 के बाद से लगभग जितने भी पूरे राज्य में या पूरे देश में कहिए, पूरे देश में जितने भी कर्मचारियों की नियुक्ति हुई है, उनमें से किन्हीं को आपको पुरानी पेंशन योजना नहीं दी जा रही है। तो साथियों, आपको पता है कि पुरानी पेंशन योजना के लिए कई संघर्ष समितियां बनी हुई है। लंबे समय से जब तक पेंशन नहीं मिलेगा तब तक जो है सो पूरी तरीके से लड़ाई को लड़ना ही पड़ेगा। आपको पता ही है कि कई राज्य जैसे कि झारखंड, जैसे कि राजस्थान, जैसे कि महाराष्ट्र और अब उत्तर प्रदेश भी इस पुरानी पेंशन योजना को लागू करने के लिए पूरी तरीके से तत्परता दिखा रही है। वहीं पर सालों से नौकरी करने वाले लोगों को रिटायरमेंट के बाद मात्र जब 700 से 800 रुपये अगर पेंशन मिले तो कितनी आश्चर्यजनक बात होगी। साथियों, आपको बता दें कि पचास हज़ार छः सौ चालीस रुपया उनका अंतिम वेतन था, लेकिन रिटायरमेंट के बाद मिले क्या तो सिर्फ और सिर्फ सात सौ बिरासी रुपया प्रत्येक मंथ, यानी पेंशन के रूप में। आपको पता ही है साथियों कि 60% जो होता है, 60% राशि जो है वो आपको दे दिया जाता है रिटायरमेंट के बाद, लेकिन जो 40% बच जाता है वो शेयर मार्केट में छोड़ दिया जाता है और उसी शेयर मार्केट की वजह से उसमें जो मतलब समझ लीजिए दिया जाएगा वो शेयर मार्केट पर डिपेंड करता है कि क्या कितनी राशियाँ मिलेगी और क्या नहीं मिलेंगी। आपको थोड़ी सी बता दें कि पुरानी पेंशन योजना और नई पेंशन योजना में क्या-क्या अंतर है। क्योंकि पुरानी पेंशन योजना में कर्मचारियों के वेतन से कोई कटौती नहीं होती है, जबकि अगर बात करें नई पेंशन योजना में तो उसमें कुछ फीसदी जो है फिक्स करके वो कर्मचारियों के वेतन से कटौती होती है। और पुरानी पेंशन योजना में अगर बात करें जो जनरल प्रोविडेंट फंड होता है जीपीएफ, उसकी सुविधा दी गई है, परंतु नई पेंशन योजना में जनरल प्रोविडेंट फंड का भी सुविधा नहीं दिया गया है। तीसरी बात अगर कर लेते हैं तो पुरानी पेंशन योजना एक सुरक्षित पेंशन है जिसकी भुगतान ट्रेजरी ऑफिस से होती है। नई पेंशन योजना की अगर बात करें तो पूरी तरीके से शेयर मार्केट आधारित है और इसकी कोई गारंटी नहीं है कि आपको सात सौ रुपया जो मिल रहे हैं वो भी मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। पुरानी पेंशन योजना की अगर बात करें तो उसमें अंतिम बेसिक सैलरी का पचास फीसदी पेंशन मिलता है, फिफ्टी परसेंट मिलता है। लेकिन वही नई पेंशन योजना की बात करें तो इसकी कोई गारंटी नहीं है, बगैर गारंटी की है। अगर पुरानी पेंशन योजना की बात करें तो उसमें हर छः माह में जो महँगाई भत्ता होता है, जो डीए वृद्धि होती है, वो आपको बढ़ते रहता है, लेकिन नई पेंशन योजना में इसकी कोई सुविधाएँ नहीं है। पुरानी पेंशन योजना में रिटायरमेंट के बाद 20 लाख तक की ग्रेजुएटी मिलती है, वहीं नई पेंशन योजना में अस्थायी रूप से है, इसमें कितना मिलेगा इसकी भी कोई गारंटी नहीं है। पुरानी पेंशन योजना में अगर बात कर लें तो मृत्यु होने पर फैमिली को पेंशन का प्रावधान है, जबकि नई पेंशन योजना में सर्विस के दौरान अगर मौत होने पर फैमिली पेंशन है तथा और जमा राशि को सरकार जब्त कर लेती है। देख लीजिए कितनी बड़ी विडंबनाएं हैं। नई पेंशन योजना में अगर सर्विस के दौरान किसी को मौत हो जाती है तो उस स्थिति में फैमिली को पेंशन तो दी जाती है, लेकिन जमा राशि जो सिक्सटी परसेंट वाला रहता है उसको जब्त कर लिया जाता है। पुरानी पेंशन योजना में जो जीपीएफ राशि का राशि पर कोई टैक्स नहीं लगता है, लेकिन एनपीएस में जो मार्केट के आधार पर उसको टैक्स भी दिया जाता है, टैक्स भी कटौती होती है। पुरानी पेंशन योजना की अगर बात कर लें तो जीपीएफ की राशि जो निवेश करने की आवश्यकता वो उसमें किसी प्रकार की आवश्यकता नहीं है, लेकिन एनपीएस में चालीस फीसदी जो है वो अनिवार्य है कि उतना निवेश करना ही पड़ेगा, जबरदस्ती जो है ये आपको करवाया जाएगा। तो ये बहुत बड़ी विडंबनाएँ हैं साथियों। अब यहाँ समझ समझने वाली बात यही हो जाती है कि पुरानी पेंशन योजना अगर लागू हो जाता है तो पूरी तरीके से सभी प्रकार के कर्मचारी कम से कम जो साठ वर्ष तक पूरी मतलब समझ लीजिए अपनी क्षमता का प्रदर्शन करते हुए अपने कार्य में पूरी तरीके से तल्लीन रहते हैं, लेकिन अगर उनको जब बुढ़ापे की स्थिति में अगर परेशानियों को सामना करना पड़े तो क्या फ़ायदा है साठ साल तक नौकरी करने का। चलिए दूसरी बात हम कर लेते हैं बिहार सरकार की। साथियों अगर बिहार सरकार के स्टैंड की बात करेंगे तो जो माननीय शिक्षा मंत्री का बयान सामने आया है उसके अनुसार अगर बात कर लें उनके अनुसार तो उन्होंने कहा है कि ये जो है मामला हमारे अंदर है, परंतु हम जो है सो विचार कर रहे हैं, विचाराधीन है, हम सभी जगहों का रीड कर रहे हैं, फिर हम इस पर सोचेंगे, इस पर विचारेंगे। क्योंकि देखिए अभी इन्होंने किसी प्रकार की सोच विचार करने की बात नहीं कही है, बिल्कुल इसको निराधार मान सकते हैं कि अभी बिहार में किसी भी कर्मचारियों के से संबंधित जो है आपको जो हम बात कर ले पुरानी पेंशन योजना की, तो इसमें किसी प्रकार की कोई बातचीत नहीं चल रही है। हाँ, लेकिन बात अगर करेंगे कि कहिएगा कि बजट, बजट में शिक्षा पर जो मैक्सिमम खर्च किया जा रहा है, आखिर इसका क्या, कहीं यही तो सोच करके नहीं किया जा रहा। बिल्कुल साथियों, ये बातें आपके मन में जो चल रहा होगा वो हो सकता है तो कुछ हद तक सही हो, लेकिन सरकार का जो मनसा है वो पूरी तरीके से विद्यालय व्यवस्था को दुरुस्त करने पर है। क्योंकि नई शिक्षा नीति के तहत जो है काफ़ी व्यवस्थाओं में वृद्धि करनी है, उसको लेकर के जो है ये आपको शिक्षा के क्षेत्र में अधिकांश जो है सो बनाया गया है, बजट बनाया गया है, ठीक है, ये बातें हैं। तो चलिए साथियों, शिक्षा जगत की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक जरूर कर दिया कीजिए, और इसी प्रकार से वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहे, नोटिफिकेशन मिलता रहे, इसलिए आप बेल आइकन को भी दबा लीजिए। वीडियो के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार साथियों, स्वागत है आपको अपने यूट्यूब चैनल सक्सेस KNN2 में। साथियों, आज भर दिन आपके दिमाग में एक ही बात चल रहा होगा कि पुरानी पेंशन योजना। साथियों, बजट सत्र में गूंजा है पुरानी पेंशन योजना से जुड़े मुद्दे। आपको पता ही है कि जो माननीय सदस्य संजय कुमार जी हैं, उन्होंने बजट सत्र के दौरान शून्यकाल में पुरानी पेंशन योजना के से जुड़े मुद्दों को उठाया है। उन्होंने बिहार राज्य के सभी कर्मचारियों से लेकर के सभी प्रकार के नियोजित शिक्षक, जो माध्यमिक हो चाहे उच्चतर माध्यमिक हो चाहे प्रारंभिक हो, सभी के लिए पुरानी पेंशन योजनाओं की मांग की है। ये बहुत ही अच्छी बात है, उनको बहुत बहुत धन्यवाद हम देते हैं। साथ ही साथ आपको ये बातें बताना हम चाहेंगे कि आपने उनका वीडियो देखा होगा, उनसे जुड़े हुए बातें पढ़ी होगी, लेकिन आपने माननीय शिक्षा मंत्री का बयान नहीं सुना होगा। तो साथियों, इस वीडियो में हम उनसे जुड़े हुए सभी तथ्यों पर बातचीत करेंगे जो पुरानी पेंशन योजना से क्या बिहार सरकार के नियोजित शिक्षक लाभान्वित हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। चलिए दूसरी बात हम कर लेते हैं आगे कि पचास हजार पिछले पंद्रह वर्ष तक सरकारी सेवक के रूप में इन्होंने कार्य किया, पचास हजार से अधिक वेतन था, लेकिन जब लग, ये, ये पंद्रह वर्ष तक लगातार सेवा करने के बाद जब रिटायर हुए तो आपको इनको जो है सो सात सौ बिरासी रुपया पेंशन के रूप में मिलना प्रारंभ हुआ। कितनी देखिए, कितनी बड़ी विडंबनाएं हैं। अब ये पूरी तरीके से पूरी वीडियो आप देखिए, आपको पूरी तरीके से इसके बारे में जानकारी प्राप्त हो जाएगा। साथियों, पुरानी पेंशन योजना क्यों जरूरी है, इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इससे जुड़े हुए सारे मुद्दों पर आज के इस वीडियो में बातचीत करेंगे। साथियों, शिक्षा जगत की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा लीजिए, जिससे नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे जब भी हम वीडियो को अपलोड करें। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल सक्सेस KINE92 में। साथियों, आज भर दिन आपके दिमाग में एक ही बात चल रहा होगा कि पुरानी पेंशन योजना। साथियों, बजट सत्र में गूंजा है पुरानी पेंशन योजना से जुड़े मुद्दे। आपको पता ही है कि जो माननीय सदस्य संजय कुमार जी हैं, उन्होंने बजट सत्र के दौरान शून्यकाल में पुरानी पेंशन योजना के से जुड़े मुद्दों को उठाया है। उन्होंने बिहार राज्य के सभी कर्मचारियों से लेकर के सभी प्रकार के नियोजित शिक्षक, जो माध्यमिक हो चाहे उच्चतर माध्यमिक हो चाहे प्रारंभिक हो, सभी के लिए पुरानी पेंशन योजनाओं की मांग की है। ये बहुत ही अच्छी बात है, उनको बहुत बहुत धन्यवाद हम देते हैं। साथ ही साथ आपको ये बातें बताना हम चाहेंगे कि आपने उनका वीडियो देखा होगा, उनसे जुड़े हुए बातें पढ़ी होगी, लेकिन आपने माननीय शिक्षा मंत्री का बयान नहीं सुना होगा। तो साथियों, इस वीडियो में हम उनसे जुड़े हुए सभी तथ्यों पर बातचीत करेंगे जो पुरानी पेंशन योजना से क्या बिहार सरकार के नियोजित शिक्षक लाभान्वित हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। चलिए दूसरी बात हम कर लेते हैं आगे कि पचास हजार पिछले पंद्रह वर्ष तक सरकारी सेवक के रूप में इन्होंने कार्य किया, पचास हजार से अधिक वेतन था, लेकिन जब लग, ये, ये पंद्रह वर्ष तक लगातार सेवा करने के बाद जब रिटायर हुए तो आपको इनको जो है सो सात सौ बिरासी रुपया पेंशन के रूप में मिलना प्रारंभ हुआ। कितनी देखिए कितनी बड़ी विडंबनाएं हैं। अब ये पूरी तरीके से पूरी वीडियो आप देखिए, आपको पूरी तरीके से इसके बारे में जानकारी प्राप्त हो जाएगा। साथियों, पुरानी पेंशन योजना क्यों जरूरी है, इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इससे जुड़े हुए सारे मुद्दों पर आज के इस वीडियो में बातचीत करेंगे। साथियों, शिक्षा जगत की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा लीजिए, जिससे नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे जब भी हम वीडियो को अपलोड करें। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं।